आज़ादी के चौहत्तर वर्ष बीत गए, बावजूद आज़ाद भारत के देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जन्मभूमि अभी भी उपेक्षित है। तीन दिसंबर 1972 को सिवान को जिला का दर्जा मिला। जिले के दर्जा के बाद सिवान का लगातार विकास होता रहा, लेकिन सिवान जिला स्थापना दिवस के 50 साल बाद और देश की आज़ादी के 75 वर्ष बाद भी आज़ाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति आज भी अपने ही गांव और शहर में अपेक्षित हैं। या यूं कहें कि हम भूल गए उनकी विरासत को दोस्तों, बड़ा बेगाना हुआ गरीब अपने ही शहर में। प्रत्येक वर्ष देशरत्न की जयंती पर छोटे से छोटे बड़े से बड़े नेता और अधिकारी आते हैं और राजेंद्र बाबू के गांव और जिले के विकास करने कराने के वादे करते हैं और वापस चले जाते हैं। इन वादों का सिलसिला दशकों से चलते आ रहा है, लेकिन विकास के नाम पर आज तक कुछ नहीं हुआ, जिसका मलाल सिवान की जनता और राजेंद्र बाबू के गांव के ग्रामीणों में भी है। जीरादेई ग्राम इस गांव की मिट्टी ने देश को अनमोल रत्न से नवाजा है। इस मिट्टी ने हमें ही नहीं बल्कि देश को एक ऐसा रत्न दिया जिसने हमारे देश के जनता के लिए एक ऐसा संविधान बनाकर दिया जो दुनिया का सबसे अच्छे संविधानों में से एक है। आज उस महान पुरुष के जन्मदिवस के अवसर पर पूरा देश जयंती मनाकर माल्यार्पण तो करता है, लेकिन कोई उनके यादों के साथ जुड़ना नहीं चाहता है। आज देशरत्न के गांव में बने उनके पैतृक घर सिर्फ एक शोभा की वस्तु है। यहाँ लोग आते हैं तो ये जानने की कोशिश करते हैं कि देशरत्न की यादों से जुड़ी क्या-क्या वस्तुएं हैं, क्या यादें हैं, लेकिन उन्हें यहाँ कुछ नहीं मिलता। मिलती है तो सिर्फ उनकी पैतृक घर और एक देशरत्न की स्टैचू। सिवान में भी सुशासन की सरकार का पूरा प्रभाव है। शायद इसी का नतीजा है कि आज इस महान भूमि पर देशरत्न राजेंद्र बाबू को उपेक्षित किया जा रहा है। जब देश में बीजेपी की सरकार बनी तब देश के प्रधानमंत्री ने सभी सांसदों को निर्देश दिया कि वो अपने क्षेत्र के ग्राम पंचायत को गोद लें और उसको निर्मल ग्राम पंचायत बनाएं और जितना हो सके उसका विकास कराएं। लेकिन आज तक इस गांव में कोई विकास यहाँ के सांसद ने नहीं कराया और सांसद के इस उदासीनता से यहाँ की जनता काफी दुख है। देश को दिशा देने वाले देश के प्रथम राष्ट्रपति देशरत्न डॉक्टर राजेंद्र बाबू की सादगी और उनके उच्च विचार को सिवान की जनता ही नहीं बल्कि अपने आप को देश का नेता कहने वाले जनप्रतिनिधि और जनता की सेवक जिला प्रशासन भी इन्हें भूल चुकी है और उनकी ये भूल ही ना कहीं देशवासियों के दिल में महापुरुषों के यादों को धूमिल करने का काम कर रही है। देश की धरती पर उनके जन्मदिवस के अवसर पर प्रत्येक वर्ष राजनीति को नया मुद्दा मिलता है कि विकास और उत्थान होना चाहिए, मगर नतीजा सिर्फ निकलता है राजेंद्र प्रसाद के गांव में आने वाले छात्र हो या युवा, बच्चे हो या बूढ़े, सभी यह चाहते हैं कि इस ग्राम को पर्यटक स्थल घोषित किए जाना चाहिए और देशरत्न राजेंद्र प्रसाद की स्मृतियां को यहाँ लाकर स्थापित किए जाना चाहिए। यहाँ भी देश विदेश के लोग आ जा सकें और राजेंद्र बाबू को नज़दीकी से जान सकें और देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को नमन कर सकें।